सिंग राशी मासिक राशीफल मार्च दो ओजाज चोबिस के लिए तो चलिए जानते हैं सिंग राशी कैसे रहने वाली है मार्च माह में बात करते हैं पारिवारिक जीवन की यदि घर की स्तिती खराब चल रही है और आप पूरी मेहनत भी कर रहे है तो किसी की नजर आपके उपर लगी हुई है इससे बचने के लिए या तो जोतिसी शारा ले या फिर कोई उपाय करे इसमाँ आप अपने शत्रों से भी बच कर रहे और उनके साथ किसी तरह के जगड़े या वाद विवाद में पढ़ने से बचे परिवारगी आप से किसी बात को लेकर अपेक्षा रहेगे और आप उसे पूरा भी करेगे पारिवारिक मित्रों के साथ कहीं घूमने जाने का प्लान बनेगा महा के तीसे सब्ता में ज्यादा समय आप अपने भाई या भेन में से किसी के काम में लगाएंगे रिस्तिदारों में आपकी छवी को नुपसान पहुश सकता है बात करते हैं व्यापार और नौकरी की इस माँ आपको अपने व्यापारी संबंदों पर ध्यान देनी की अवशकता है अनेता परिनाव आपके अनुकुल नहीं रहेगे यदि पैसों को कहीं निवेश किया हुआ है तो वहां से लाप प्राप्त होगा लेकिन उसकी अपेक्षा कर्चे भी बढ़ जाएगे रुकावा पैसा भी वापिस आ सकता है नौकरी करते हैं तो बहुत आपके काम से खुश दिखाएं देगे शिक्षावे करियर परिनाम आपके अनुकुल रहेंगे हाला कि कुछ दिनों के लिए मानसिक्त नाव रह सकता है स्कूल में पढ़ रहे चातर आपके लिए किसी मागदशन की तलास में रहेंगे कुछ चीज़ों में चनोती का सामना करना पड़ेगा लेकिन समझदारी से काम लिया तो वह जल्दी ही सुलच जाएगी परतियों की परिक्षा की तियारी में लगे चातरों को किसी काम से बाहर जाना पड़ सकता है उनका किसी अपने के दुआरा ही मागदशन किया जाएगा अध्यापको के साथ संबन्द मजबूत होगे और दोस्तों के साथ मिलकर टीम बना सकते है बात करते हैं लव लाइफ की यह माप्रेम जीवन के लिए थोड़ा सब्वेंदन सेल रहेगा यदि आप किसी के साथ लिव इन रिवलेशन में रहते है तो उनके साथ बनाकर रखे आने था किसी बात को लेकर कलेश होने की संबावना है वे आप से कुछ बातों को लेकर निराश रह सकते है इसलिए उन्हें खुशे रखने का परियास करें विवा हो चुका है तो अपने साती के साथ कहीं बाहर गुमने जाये आनेता जीवन में नीरस्ता आ जाएगी विवा के लिए रिस्ता ढूंड रहे है तो मामा पक्ष के ओर से किसी का रिस्ता आ सकता है जो आपकी माँ को भी बहुत पसंद आएगा बात करते हैं स्वास्त जीवन की मन को शांत बनाए रखे ऐसी स्थिति में कम से कम 15 मिनट तक रुके और फिर सो जाए सिंग राशी के लिए लखी नंबर रहेगा मार्च में पांच और लखी कलर रहेगा पीला जेश श्रीराम